मौसम की अनिश्चितता ने इस बार किसानों को तबाह कर दिया है। कभी सूखे की मार तो कभी भारी बारिश से किसान बर्बाद होने की कगार पर है। Maharashtra भी इससे अछूता नहीं रहा। Maharashtra के Aurangabad Kopargaon में तकरीबन तीन घंटे तक लगातार भारी बारिश हुई है। इसके चलते कृषि उपज को भारी नुकसान हुआ है। Kopargaon taluka के Takli Phata के पास एक प्याज व्यापारियों द्वारा 9 से 10 शेड में रखा गया प्याज बारिश के पानी में डूब गया। इसके चलते व्यापारियों को तीन से चार करोड़ रुपए का नुकसान हो गया है। बारिश का पानी जैसे ही शेड में घुसा, इसके अंदर रखे प्याज पानी में तैरने लगे। कई कुंटल प्याज बर्बाद हो जाने पर व्यापारियों ने अब सरकार से आर्थिक मदद की मांग की है। प्याज व्यापारियों का कहना है कि अगर सरकार आर्थिक मदद नहीं करती है तो वे व्यापारी कृषि उपज मंडी समिति को बंद कर देंगे। व्यापारियों की माने तो हर एक प्याज व्यापारियों को 25-25 लाख से 70 लाख तक का नुकसान हुआ है। आठ से दस शेड में तकरीबन तीन से तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए की प्याज का माल मौजूद था, जो पूरा खराब हो चुका है। प्याज व्यापारियों का कहना है कि अगले एक हफ्ते तक मार्केट बंद है, जिसकी वजह से प्याज व्यापारियों ने अपना स्टॉक शेड में डालकर रखा था। कई सारे व्यापारियों ने बैंक से कर्ज लेकर प्याज का स्टॉक किया था, लेकिन बारिश के पानी की वजह से पूरी प्याज बर्बाद हो गई। अब इन व्यापारियों के पास आत्महत्या करने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा। यह प्याज अब पानी में तैर रही है, जो पहले से ही कम रेट पर बिक रही है। अब उसे कोई खरीदना भी नहीं चाहेगा।